नमश्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चानल सरकारी जॉब इन्फो पर जैसा कि आप लोग जानते ही हैं आप लोगों की तैयारी को एन्हांस करने के लिए हमने करंट अफियर्स की सीरीज शुरू की है जो कि हम आपको पिक्चर्स की थूरू करंट अफ चानल को सब्सक्राइब जरूर करें तो चलते हैं आज के अपडेट्स पर जिसमें सबसे पहले न्यूज है नेशनल न्यूज की पेट्रोल में बढ़े हुए इथिनॉल मिश्रन की माध्यम से सीर्ता को बढ़ावा देने और उत्तरजन को कम करने के लिए केंद्रे मंतरी हर अधीब सिंग द्वारा इथिनॉल में 100 इंदन पहल की शुरूआत कर दी गई हैं इंटरनेशनल न्यूज में बात करें तो ब्रिटेन ने लंबी दूरी तक सटेक निशाना लगाने में सक्षम ड्रैगन फायर लेजर निर्देशित उर्जा हतियार का सफलता पूरवक परि लानगर कर दिया गया है राजस्तान में मुफ्त बाजरा बीच भी मिला है सरकार रुत पादन को बढ़ावा देने के लिए किसानों को मुफ्त बाजरा बीच वित्रित किया गया शाक के शरीर के अंगों में अवैज वेपार हावी होता है तो जो समुद्री जैवेवित्ता के लिए खत्रा भी बन सकता है तो इसके लिए भी तमिलाडू ने अवेज शाक वेपार बन कर दिया है इंपोर्टन डेट्स की बात करें तो नैशनल वैक्सिनेशन डे सोला मार्च को मनाया गया था जो कि वैक्सिनेशन के लिए बहुत इंपोर्टन डे माना जाता है डिफेंस न्यूज की बात करें तो नौसेना भवन का उधगाटन रक्षा मंतरी राजनात सिंग ने दिल्ली में भाते नौसेना के लिए उधगाटन किया बिजनिस न्यूज में बात करें तो FSCI का E-Tried Campus नेरली 100 जेलों को प्रमानित किया गया जहां पर स्वस्त भोजन पर्थाओं को बढ़ावा देने की पहल की गई अदानी ग्रीन एनर्जी का पवन सेयंतर गुजरात में 126 मेगावाट का पवन उर्जा सेयंतर चालू हो गया जो 300 मेगावाट की परियोजनाओं का हिस्सा बना है अवार्ड ने उसकी बात करें तो चवेली देवी जैन पुरुसकार 2024 उतकरिष्ट योगदान के लिए पत्रकार गृष्मा ठाकुर और रितिकार चोपडा को संविक्त रूप से समानित किया गया है टाटा संस के पूर्व चेर्मेन रतन टाटा को प्रतिष्टित पीवी नर्सीमा राव मुमोरियल अवार्ड से समानित किया गया है उन्हें उनके उतकरिष्ट परोब कारी योगदान के लिए पुरुसकार मिला पुरुसकार समारव 15 मार्च 24 को मुंबई में हुआ था एग्रिमेंट न्यूस की बात करें तो मैक्स इंडिया ने ITI दिली के साथ साजिधारी की है सहयो का उदेश्य वरिष्ट नागरिक की देखभाल में सुधार करना है रैंक और रिपोर्ट समाचार में बात करें तो वी डैम इंस्ट्यूट की लोगतंतर रिपोर्ट चुनावी निरकुंश्टा में भारत की निरंतर गिरावट पर प्रकाश डाला गया है भारत की HTI रैंकिंग सेंगतर रष्ट मानव विकास सुचकांक में 193 देशों में से 134 विस्थान पर है अपट्मेंट नियूज की बात करें तो NCL के नए CMD बीस आईराम को नौर्दन कॉल्फिल्ड लिमिटेट के अध्यक्ष और परबंद निदेशक की रूप में नियुक्तिया गया है स्पोर्ट्स नियूज की बात करें तो मैथ्व वैड ने रेड बॉल क्रिकेट से सन्यास ले लिया है उनके अंतिम शेफिल्ड शिल्ड मैच से उन्होंने ये पहली गोशना की है अब यटरी नियूज में बात करें तो साधी महम्मद का निदन सांस्क्रिट संगीत में विरासत छोड़ने जाने माने रविंदर संगीत गायक का सतर साल की उमर में ही निदन हो गया है तो ये थे आज के अपडेट 17 मार्श 2024 के अपडेट अगर आपको ये अपडेट से अच्छे लगे हों तो प्लीज हमारे चैनल को लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब जरूर करें और मोर अपडेट के लिए बने रहें थैंक्स फर वाचिंग